डायरी जैसे आप लिखते हो ना कि अपने मन की बात कि आपके साथ आज ऐसा हुआ, आपके साथ ऐसा हुआ, आपने ये चीज़ नोटिस की, तो वही चीज़ Blogging होती है, बस यहाँ पे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे लिखते हो आप। ये क्या कहते हैं कि अलग-अलग Blogging वेबसाइट्स होती हैं, आप वहाँ पे जाते हो, अपना एक Blog क्रिएट करते हो और वहाँ पे अपनी सारी चीज़ों को, अपने थॉट्स को, सोसाइटी को लेकर, किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को लेकर, ट्रैवलिंग को लेकर, खाना बनाने को लेकर आप वहाँ पे लेख लिखते हो। तो that is blogging. Refers to writing, photography and other media that self published online. तो सेल्फ पब्लिश्ड यानी यहाँ पे जो कस्टमर्स होते हैं वो अपनी चीज़ों को वहाँ पे जो है सेल्फ पब्लिश्ड करते हैं, अपनी चीज़ों को लिखते हैं। तो इसी तरीके से मार्केटिंग कंपनीज भी अपनी चीज़ों को लेकर Blog बना सकती हैं, या फिर जो लोग Blog लिखते हैं उनके Blog पे अगर देखते हैं कि उनका Blog बहुत फेमस है, बहुत सारे लोग उसके Blog को पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पे जाके अपनी चीज़ों को एडवर्टाइज़ कर सकती हैं, पेड एडवर्टाइज। तो ये क्या कहता है, Blogging कहलाता है। राइटिंग, फोटोग्राफी या फिर कोई अदर मीडिया जो अपने Blog पे पोस्ट कर रहे हो। An opportunity for individual to write diary style entries. तो ये क्या है, एक तरीके से यहाँ पे डायरी स्टाइल में आप जो है एंट्रीज यानी पोस्ट यहाँ पे क्रिएट करते हो। जैसे ब्लॉगर डॉट कॉम है, ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम है, तो यहाँ पे जो है आप अपने Blog पेज को ओपन कर सकते हो और वहाँ पे लिखना स्टार्ट कर सकते हो। और लिखने यहाँ पे देखिए होता क्या है कि आप लिखोगे, लोगों को अच्छा लगेगा तो लोग आपकी वेबसाइट को, आपके Blog को विजिट करेंगे, लोग शेयर करेंगे। तो इससे क्या होगा, आपका जो है Blog जो है वो फेमस होगा, फेमस होगा तो एडवर्टाइजिंग कंपनीज है, जो मार्केटिंग कंपनीज है, बट अब इस बात किसके पास आएंगे, आपके पास आएंगे कि आप ही हमारा यहाँ पे एडवर्टाइज करिए, शेयर करिए, ठीक है। तो that is blog Blogging. तो Blogging मीन्स क्या हो गया, राइटिंग, फोटोग्राफिंग या other media that is self published online, यानी कि खुद आप पब्लिश करते हो, यहाँ पे किसी थर्ड पार्टी का यूज़ करके नहीं कर सकते, बस प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हो थर्ड पार्टी का, that is Blogging, जो Blogging वेबसाइट होती है वो। तो ये most effective way to build a brand awareness. तो ये क्या है, एक इफेक्टिव वे है ब्रांड अवेयरनेस को बढ़ाने का। Providing relevant and useful content to your target audience is through consistent blogging. और आप जो है अपने कस्टमर्स को, अपने टारगेट ऑडियंस को रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो है प्रो-, प्रोवाइड कर सकते हो, यूजफुल कंटेंट दे सकते हो। और यहाँ पे कंसिस्टेंट Blogging हो रही है, ये नहीं कि आपने एक Blog डाल दिया यानी एक पोस्ट कर दिया उसके बाद आप महीनों खाली बैठे हो, नहीं, आपको कंसिस्टेंटली जो है जो है Blogging यानी कि पोस्ट वहाँ पे डालने होते हैं, चाहे वो रिटर्न फॉर्म में हो, चाहे फोटोग्राफी हो, कोई अदर मीडिया जो है फॉर्म में हो। Blogging is an inexpensive way for small business to drive traffic to their site. तो Blogging क्या है, एक तरीके से इनएक्सपेंसिव वे है जहाँ पे जो बिजनेस है, जो स्मॉल बिजनेस है, वो कस्टमर्स को अपने साइट पे अट्रैक्ट कर सकते हैं। अट्रैक्ट मोर पर्सपेक्टिव कस्टमर्स, तो ये क्या है, जो ज़्यादा से ज़्यादा पर्सपेक्टिव कस्टमर्स हो सकते हैं उनको आप यहाँ से अट्रैक्ट कर सकते हो।
टाइप्स ऑफ Blog, अब बात कर लें कि Blog कितने टाइप के होते हैं। तो देखिए अलग-अलग कैटेगरी में जो है Blog को डिवाइड किया जा सकता है। जैसे कि अगर आप जो है अपनी डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ को आप शेयर करते हैं कि आज आप यहाँ पे घूमने गए, आज आपने ये खाया, आप आज आप इस रेस्टोरेंट में गए, आप अपनी कोई थॉट्स जो है वो लिखते हैं, अपना कुछ जो सोच है, अपनी कोई एक्सपीरियंस है वो आप लिखते हैं Blog के ज़रिए, तो उसको हम कहते हैं पर्सनल Blog। ऑनलाइन डायरी टाइप की होती है, जहाँ पे आप जो है क्या करते हो, अपने एक्सपीरियंसेस को, अपने डेली लाइफ एक्टिविटीज़ को, अपने थॉट्स को जो है आप उस Blog में लिखते हैं और लोगों से शेयर करते हैं। जैसे कि यूट्यूब पे आप देखते होंगे कि बहुत लोग अपने लाइफ में कि आज क्या किया उन्होंने, कल क्या किया उन्होंने, कहाँ गए, घूमने गए, वो सारी चीज़ें शेयर करते हैं। तो that is personal blog. Next है माइक्रो Blogging. माइक्रो Blogging यानी कि यहाँ पे क्या करते हो कि छोटे छोटे वीडियोज़, छोटे छोटे पोस्ट, छोटे छोटे इमेज जो है आप जो है इमेजेस में जो है आप अपने चीज़ों को शेयर करते हो। तो माइक्रो Blogging जैसे ट्विटर, ट्विटर का आप वहाँ पे देखेंगे वर्ड लिमिट होता है कि आप जो है 200 वर्ड्स में जो है आप अपना जो भी आपको कहना है आप उसको शेयर करिए। तो posting small piece of digital content like short videos, आप यूट्यूब शॉर्ट्स देख लीजिए, आप इंस्टाग्राम पे चले जाइए तो वहाँ पे क्या छोटे छोटे वीडियोज़ बना के लोग अपना जो है अपनी चीज़ें शेयर कर रहे होते हैं। कॉर्पोरेट एंड ऑर्गेनाइजेशनल Blog, जो कि, अ, ये ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई कंपनी जो है ये Blog बनाती है अपने एम्प्लॉयज़ के लिए, खासकर कि एम्प्लॉयज़ के साथ जो है वो अपनी चीज़ों को कम्युनिकेट करते हैं कि कैसे एम्प्लॉय को काम करना है, क्या रूल है, क्या रेगुलेशन है, कैसे उनको जो है किसी भी प्रॉब्लम से डील करना है, उससे रिलेटेड जो है वहाँ पे उनको ब्लॉगिंग्स मिलती है, मोटिवेट कैसे करना है, अपने आप को फिट कैसे रखना है। क्लियर। नेक्स्ट है बाई जनरेशन। बाई जनरेशन यानी कि कहने का मतलब है कि आप किस कैटेगरी का जो है आप अलग-अलग कैटेगरी में जो है आप Blogging कर सकते हो। जैसे कुछ लोग पॉलिटिकल Blog बनाते हैं कि पॉलिटिक्स से चीज़ें रि-, जो है वो पोस्ट करेंगे फिर लिखेंगे। फूड Blog हो गया जो खाना बनाने के अलग-अलग टेक्निक्स दिखाते हैं। हेल्थ Blog हो गया जो कि, अ, हेल्थ से लेकर जो है जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, सिम्टम्स होती हैं, मेडिसिन्स होती हैं, डॉक्टर्स को कैसे ट्रीट करें, इससे रिलेटेड जो है वो Blog लिखते हैं। ट्रैवल Blog जो खाली घूमने फिरने की चीज़ों के लिए बारे में बताते हैं। बुक हो गया जो किताबों के बारे में, और फैशन हो गया जो कपड़ों के बारे में बता रहे हैं। तो ये जनरेशन के अकॉर्डिंग हो गया। बाई मीडिया टाइप यानी कि आप जो है किस टाइप की चीज़ पोस्ट कर रहे हैं। कुछ लोग फोटो फोटो से करते हैं, जैसे कि आपने पिंटरेस्ट देखा तो पिंटरेस्ट क्या है, वो खाली फोटो ही शेयर की जाती है। शॉर्ट पोस्ट होते हैं, टम्बल ब्लॉग्स हो गया, व्लॉग हो गया जहाँ पे सिर्फ वीडियोज़ ही पोस्ट किए जाते हैं। यूट्यूब देखिए तो यहाँ पे सिर्फ वीडियोज़ पोस्ट किए जा रहे हैं। तो मीडिया टाइप की कहीं पे खाली टेक्स्ट हो रहा है, कहीं पे खाली इमेज हो रहा है, कहीं पे खाली वीडियो हो रहा है, कहीं पे मिक्सचर है, यानी कि वीडियो फोटो सब कुछ है। जैसे फेसबुक देख लीजिए या ट्विटर देखिए तो वहाँ पे वीडियो भी है, इमेज भी कर सकते हैं और टेक्स्ट भी आप शेयर कर सकते हैं। इसी तरीके से एक टाइप का Blog होता है रिवर्स Blog. रिवर्स Blog यानी कि जहाँ पर जो जिसने वो Blog बनाया है वो नहीं लिखता है, बल्कि जो व्यूअर्स हैं, जो यूजर्स हैं, वो जो है अपनी चीज़ें लिखते हैं। जैसे आपने विकीपीडिया देखा होगा तो विकीपीडिया क्या है, विकीपीडिया में जो जनरल पब्लिक है ना वो वहाँ पे जाके कंटेंट लिखती है, तो that is called reverse blog. अब बात कर लें कि Blog क्रिएशन की, तो देखिए जब भी हम Blog बनाते हैं तो वहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो कि Blog में होनी चाहिए, हेडलाइन, लिंक, पोस्ट। और कहीं कहीं पे कुछ चीज़ें प्लगइन होती हैं, प्लगइन टाइप की होती हैं जो कि एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं जो कि आपको अपने Blog को अच्छा बनाने में जो है यूज़फुल कर, यूज़फुल होती हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लें Blog post की कि Blog post क्या होता है। देखिए blog post is an article, news piece और guide that published in the blog section of a website. यानी कि आपने कोई वेबसाइट बनाई, उस पर Blog सेक्शन बनाया, तो वहाँ पे जो छोटे छोटे आप पोस्ट डालते हो ना, डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस डालते हो, तो वही चीज़ पोस्ट कहलाता है। Blog post यानी कि Blog में आपने नया पोस्ट क्या डाला है, नया कंटेंट क्या डाला है, नया प्रॉब्लम या सॉल्यूशन क्या डाला है, सजेशन क्या डाला है, that is blog post. Typically cover a specific topic और query, is educational in nature, range from 600 to 2000 plus words.
And contain other media type such as image, video, infographics and interactive charts. तो जो एक पोस्ट होता है ना, उस पोस्ट में कुछ एजुकेशनल इन नेचर होता है, यानी कि आप कुछ सिखा रहे होते हो, कुछ बता रहे होते हो, कोई GUIDANCE प्रोवाइड कर रहे होते हो और किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे जो है बनाते हो। और यहाँ पे जो है आप, अ, इमेज भी डाल सकते हो, वीडियोज़ का भी यूज़ कर सकते हो, इन्फोग्राफिक्स या फिर कोई इंटरेक्टिव चार्ट यानी कि डायग्राम भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो आपने एक BLOG बनाया, तो यहाँ पे देखिए तीन हैं, blocking distraction, white noise generator और वेबसाइट ब्लॉकर। तो ये आपने तीन टॉपिक बनाए, उस पर जो है आपने कंटेंट लिखा, 600 से दो सौ हज़ार प्लस, दो हज़ार प्लस वर्ड्स का जो है आपने यहाँ पे चीज़ें उसमें लिखी, गाइडलाइंस दी, उसमें एजुकेशन, एजुकेशनल यानी कि इन्फॉर्मेशनल कंटेंट आपने लिखा है कि जो भी पढ़ेगा उसको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो that is called blog post. Post यानी कि जो नए नए पोस्ट, जैसे कि, अ, यूट्यूब पे है तो यूट्यूब पे जो नया वीडियो आता है ना, वो नया पोस्ट हो गया। तो इसी तरीके से वेबसाइट पे जब कोई नया टॉपिक पे कोई, कोई कुछ लिखता है तो वो चीज़ क्या कहलाती है, BLOG POST कहलाती है। क्लियर। नेक्स्ट है that is BLOG headline. तो हेडलाइन क्या होता है, अभी आपने जस्ट पीछे देखा तो आपने देखा उसमें क्या था कि ब्लॉकिंग डिस्ट्रैक्शन था, व्हाइट नॉइज जनरेटर था, तो ये सब क्या है, ये हेडिंग थे। हेडिंग यानी कि जो टॉप लाइन होती है आपकी, blog headline is a heading at the top of an article post, यानी कि जो भी आप आर्टिकल पोस्ट करते हो उसके जो टॉप पे होता है हेडलाइन, जिसको पढ़कर फिर वो फर्दर आगे चल के पूरी डिटेल, अ, पढ़ता है, उसी को हम हेडलाइन कहते हैं। जैसे न्यूज़पेपर है तो न्यूज़पेपर में आप हेडलाइंस जो देखते हो, हेडलाइंस पढ़ते हो, हेडलाइंस अच्छी लगी तो फिर पूरी न्यूज़ इन डिटेल पढ़ते हो। तो हर, हर टॉपिक का, हर पोस्ट का एक हेडलाइन होता है। उस हेडलाइन, अगर वो हेडलाइन रिलेटेड लगी या फिर अट्रैक्टिव लगी तो हम उस पर क्लिक करके उसकी पूरी डिटेल पढ़ेंगे, नहीं तो हम उसको स्किप कर देते हैं। तो ये क्या होता है, the first call to action your audience will see when they come across your article, यानी कि जब भी वो आर्टिकल आपका देखेंगे तो वो सबसे पहले उनको हेडलाइन ही दिखती है और उस हेडलाइन के बेसिस पे वो डिसाइड करेंगे कि उनको आगे फर्दर वो पोस्ट को इन डिटेल पढ़ना है या फिर नहीं पढ़ना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं how to increase your website traffic without SEO. तो बिना एसईओ के कैसे वेबसाइट ट्रैफिक को इंक्रीज कर सकते हो, ये हेडलाइन है। अगर आपको इसमें डिटेल में जानना है तो आप इस पर क्लिक करोगे या फिर स्क्रॉल डाउन करोगे और आपको जो है पूरी डिटेल मिल जाएगी। क्लियर। इसी तरीके से आप यहाँ पे देखिए write catchy blog title like this to get way more traffic. तो ये क्या हो गया, हेडलाइन हो गया। अब आप यहाँ पे इस हेडलाइन के जरिए आप ये समझोगे अच्छा यहाँ पे ज़्यादा ट्रैफिक पाने के लिए किस तरीके से हेडलाइन लिखें, इसके बारे में बताया गया। तो आप क्या करोगे, उसको डिटेल में पढ़ोगे। तो हेडलाइन यानी कि पोस्ट का जो हेडलाइन होता है, जो टाइटल होता है, हेडिंग होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, BLOG हेडलाइन कहते हैं। क्लियर। और वहीं पे तीसरी चीज़ है क्या, लिंक। आपको BLOG में लिंक्स जरूर रखना चाहिए। लिंक्स यानी कि एक, एक पेज से दूसरे पेज पे जाने का माध्यम होता है, या फिर सपोज कि कोई हार्ड वर्ड है तो आपने उस हार्ड वर्ड की किसी दूसरे पोस्ट पे आपने मीनिंग दे रखी है तो उस पर क्लिक करके दूसरे मीनिंग पे पहुंच जाता है, दूसरे पेज पे पहुंच जाता है। या फिर जैसे हम हैं तो वीडियो में क्या है, वीडियो में हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देते हैं कि आपने पार्ट वन देख लिया, पार्ट टू का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, पार्ट टू पे क्लिक करेंगे आप सीधे उस वीडियो पे पहुंच जाएंगे। तो लिंक, तो इसी तरीके से BLOG में भी बहुत सारे जो पोस्ट होते हैं उसमें लिंक्स दिए जाते हैं, जिससे कि आप फर्दर कोई दूसरा पोस्ट है, कोई तीसरा पोस्ट है या फिर कोई वीडियो है वो आप जो है किसी दूसरे वेबसाइट पर भेजना है तो आप जो उस लिंक के जरिए जो है पहुँच सकते हैं वहाँ पे। तो blog लिंक जो है यूज़ करना चाहिए। A blog links inform reader link to more detail, point out a great news article और send them to another page on. यानी कि आपको, आप सपोज करें कि, अ, कैसे एसईओ के जरिए आप जो है वेब ट्रैफिक को बढ़ा सकते हैं, ये आप पढ़ रहे हैं, उसी में हमने जो है एसएमएम के बारे में बता दिया, Digital Marketing का भी लिंक आपको दे दिया। आप जो है आप एसईओ वाला पोस्ट पढ़ रहे हैं, लेकिन आप उसी में आपको एसएमएम और Digital Marketing का भी लिंक मिल जाएगा और आप उस पर क्लिक करके Digital Marketing क्या होता है या फिर सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या होता है आप उसके बारे में भी जान सकते हैं। तो लिंक्स, तो Blog में आपको हेडलाइन देना चाहिए, पोस्ट करते रहना चाहिए और लिंक्स का यूज़ करना चाहिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस फिगर में जैसे क्या है कि ये क्या है, डायरेक्टरीज और सब डोमेन, ये दोनों हाईलाइटेड होते हैं और इस पर क्लिक करते ही आप जो है किसी दूसरे वेबसाइट पे या फिर किसी दूसरे पोस्ट पे आप पहुँच जाते हैं। तो इसी को हम क्या कहते हैं, लिंक्स कहते हैं।
तो चार इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं Blogging कंटेंट के। When you are writing content for your business blog, it is important to keep these four very important practice in mind. तो जब भी कोई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो है Blog लिखता है तो चार इंपॉर्टेंट चीज़ें उसके माइंड में होनी चाहिए। पहला, linkable. Linkable means include links in article, यानी जो भी आप आर्टिकल या पोस्ट क्रिएट कर रहे हो उसमें लिंक्स होने चाहिए। Related articles, source and your other online channels, interact with other blog and link back to your own. तो वो लिंक्स या तो खुद के ही किसी होम पेज पे जाने के लिए लिंक आपने दे दिया, या फिर उससे रिलेटेड कोई दूसरा आर्टिकल आपका उसको जाने के लिए लिंक दे दिया, तो लिंक आपके उसमें होना चाहिए, पोर्ट में आर्टिकल होना चाहिए पोस्ट में। स्कैनेबल, स्कैनेबल यानी कि breakup text for easy reading, वहाँ पे जो है ब्रेकअप करनी है, जैसे कि इमेजेस हैं, हेडर्स हैं, बोल्ड हैं, कैपिटल है, इटैलिक फॉर्म है, तो यानी अलग-अलग डिज़ाइन का यूज़ करें, जैसे कि स्कैन कर सके, अच्छा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छा ये हेडलाइन है, अच्छा ये मेन पॉइंट है। तो make text visually engaging and succinct, reader skims page and get some message. तो उसको स्कैन करके उसको कुछ ना कुछ मैसेज होना चाहिए। Sociable, social respond to the comments to your post, यानी कि जो Blog है, यानी कि Blog डाल दिया, उसमें लोग अगर कमेंट कर रहे हैं, उसमें कुछ पोस्ट करें तो आप उसको कमेंट करिए, रिप्लाई करिए। Respond to the comment on your post, engage with reader with conversation, give readers an option to share, make your readers feel a part of your blog community. तो उनको एक फील होना चाहिए कि हाँ वो आपके Blog की कम्युनिटी के मेंबर हैं। सर्चेबल, सर्चेबल मीन्स कि use keywords, links and text to improve SEO, search search engine optimization होता है एसईओ, आप आगे की यूनिट में इसको पढ़ेंगे एसईओ इन डिटेल। तो जो है यहाँ पे कीवर्ड्स, लिंक्स और टैग्स का यूज़ किया जाना चाहिए, जिससे कि आप जो है सर्च किया जा सके। कोई कस्टमर सर्च कर रहा है what is, uh, what is Amazon, तो अमेजोन अब वर्ड हो तो आपके उसमें होना चाहिए ताकि अमेजोन सर्च करे तो अमेजोन जो है पहले आ जाए। तो ये सर्चेबल होना चाहिए, यानी कि आपके पास जो Blog में कीवर्ड्स यूज़ कर रहे हो, लिंक्स यूज़ कर रहे हो, वो सर्चेबल होना चाहिए। Posting your article on your social channel means more people see you, यानी कि जब आप आर्टिकल्स अपने सोशल चैनल पे पोस्ट करते हो तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, यही तो आपका मेन मोटिव होता है। तो इसलिए जो भी कीवर्ड्स आप यूज़ करें वो सर्चेबल होना चाहिए। तो ये चार इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, linkable, स्कैनेबल, सोशिएबल और सर्चेबल होना चाहिए जब भी आप कोई Blog बना रहे हो तो।
अब बात कर लें कि प्लगइन क्या होता है। देखिए, कभी आपने अगर अपना सिस्टम रखा उसमें आपने एडोब एक्रोबेट नहीं डाउनलोड किया है, इंस्टॉल नहीं किया है, तो अब जब कभी अभी आप जो है वेबसाइट से, गूगल से कोई पीडीएफ फाइल डाउनलोड करेंगे तो पीडीएफ फाइल ओपन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि आपके सिस्टम पे कोई प्लगइन नहीं है, यानी कि उस पीडीएफ फाइल को ओपन करने के लिए कोई सॉफ्टवेयर नहीं है। क्लियर? आप कई बार ऐसा होता है कि गूगल पे या फिर वेबसाइट पे जाते हैं और वहाँ पे कोई वीडियो सर्च करते हो, वीडियो प्ले ही नहीं होती वेबसाइट के अंदर, वो वीडियो प्ले ही नहीं होती। क्यों? क्योंकि प्लगइन नहीं होता है आपके अंदर, एडोब मीडिया प्लेयर नहीं होता है। तो इस वजह से क्या होता है, वो वीडियो प्ले नहीं हो पाती। तो कई सारी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जो कि परफॉर्म करने के लिए हमें प्लगइन्स की जरूरत पड़ती है। तो प्लगइन क्या होता है? A plugin is a software add on that is installed on a program enhancing its capabilities. तो प्लगइन क्या हो गया, एक तरीके का सॉफ्टवेयर होता है जो कि प्रोग्राम में इंस्टॉल किया जाता है, जिससे कि कैपेबिलिटी जो होती है उसकी इन्हेंस हो जाती है। अब अगर आपने PDF file Adobe Acrobat download करके रखा है तो आप आसानी से कोई भी पीडीएफ फाइल होता है ओपन कर सकते हो, उसको डाउनलोड करके भी ओपन करते हो। साथ ही साथ आप वेबसाइट में ही पीडीएफ ओपन करना है तो वहाँ पे भी जो है ऑनलाइन भी पीडीएफ ओपन कर सकते हो। ईमेल, ईमेल पे आपको किसी ने पीडीएफ भेजा तो आप ईमेल पे ही क्लिक करके आप जो है पीडीएफ को ओपन कर सकते हो। लेकिन अगर आपने पीडीएफ डाउनलोड नहीं किया है, एडोब एक्रोबेट डाउनलोड नहीं किया, तो पीडीएफ आप ओपन नहीं कर पाओगे। For example, if you wanted to watch a video on a website, you may need a plugin to do so. If the plugin is not installed, your browser will not be understand how to play the video. तो अगर आपको किसी वेबसाइट पे वीडियो यूज़ करना देखना है तो आपको जो है प्लगइन इंस्टॉल करना होगा। अगर आपने प्लगइन इंस्टॉल नहीं किया है वीडियो प्लेयर का तो फिर वेबसाइट को नहीं पता चलेगा कि किस तरीके से वीडियो को प्ले करना है और वो वीडियो प्ले नहीं होता है। क्लियर? एग्जाम्पल के तौर पे एडोब फ्लैश प्लेयर हो गया, जावा वर्चुअल मशीन हो गया, क्विक टाइम हो गया, माइक्रोसॉफ्ट सिल्वर लाइट हो गया, यूनाइटेड वेब प्लेयर हो गया। तो ये सब क्या है, ये प्लगइन्स होते हैं जो कि वेबसाइट जब भी हम यूज़ करते हैं तो उसमें हम इन सब का यूज़ करते हैं, जिससे कि हम आसानी से कोई फाइल ओपन करनी हो, कोई वीडियो देखना हो तो हम उसको आसानी से ओपन कर सकें। तो इसी तरीके से जो हम Blog बनाते हैं तो Blog में भी जो है बहुत सारे प्लगइन्स आते हैं जिससे कि हम Blog को आसानी से क्रिएट कर सकते हैं, Blog को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। जैसे कि उसमें से एक आता है elementor। Elementor क्या है, is a drag and drop page builder for WordPress. तो ये वर्डप्रेस के लिए पेज बिल्डर है, इसका यूज़ करके हम Blog बनाते हैं। This plugin helps you create beautiful pages using a visual editor. तो ये क्या है, ब्यूटीफुल पेजेस क्रिएट करने में आपको हेल्प करता है विजुअल एडिटर का यूज़ करके। It is designed for you to build dynamic website quickly. तो आप इसका यूज़ करके जो है एक वेबसाइट जो है वो भी अट्रैक्टिव वेबसाइट, डायनेमिक वेबसाइट आसानी से बना सकते हैं। तो ये elementor क्या है, एक तरीके का प्लगइन है। अगर आपको Blog करना है, आपको वेबसाइट बनाना है, कोई पोस्ट करना है, तो उस पोस्ट को क्रिएट करने में, उस पेज को क्रिएट करने में elementor का आप यूज़ कर सकते हैं। तो this WordPress plugin is an all-in-one solution, letting you control every part of your website design in a single platform. तो आपको अगर कोई वेबसाइट को है, वेबसाइट को मैनेज करना है, किसी भी प्लेटफॉर्म के वेबसाइट को मैनेज करना है तो आप elementor डाउनलोड करिए और elementor के जरिए आप जो है पूरे अपनी वेबसाइट के हर पेज को जो है मैनेज कर सकते हो। तो इसी तरीके से बहुत सारे प्लगइन्स हैं, जैसे योस्ट एसईओ है, तो यानी कि अगर आप Blogging करते हैं तो ये, ये जो प्लगइन्स है ये आपको हेल्पफुल हो सकते हैं। Yoast SEO, Jetpack, Akismet, W P Rocket, Optimole, Monster Insight, Smash Balloon, Revive Old Post, तो ये सब क्या है, ये प्लगइन्स है जिनका यूज़ करके जो है आप अपने Blog को, अपने वेबसाइट को और अट्रैक्टिव, डायनेमिक बना सकते हैं। That is blog creation. Wish you all the best, keep watching.